Hey guys, welcome back to our own YouTube channel civil technical. तो गाइस आज बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं हार्ड रॉक की excavation किस तरीके से करते हैं, या फिर बोलो कि हार्ड रॉक की कटिंग किस तरीके से करते हैं। नॉर्मली सॉइल को एक्सकवेट करना काफ़ी इजी होता है दोस्तों। आप मशीन के हेल्प से, जेसीबी के हेल्प से काफ़ी आसानी से सॉइल को एक्सकवेट कर लेते हो अगर आपको वहाँ पे excavation करना है तो। बट जहाँ बारी आती है हार्ड रॉक की ना, तो काफ़ी प्रॉब्लम्स होते हैं और ये बहुत ईजी वे में नहीं हो पाता है। और सबसे बेस्ट चीज़ क्या है इस वीडियो में आपको सीखने को मिलेगा कि step by step procedure, hard rock को एक्सकेवेट करने के सर्टेन स्टेप्स होते हैं जिसे आपको फॉलो करना है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है ना कि ये जो प्रोसेस होता है, जो excavation process होता है थ्रू आउट, वो काफ़ी रिस्क भरा होता है। इसमें बहुत सारे प्रिकॉशन है जो as an site engineer, as an project manager, as an supervisor आपको ध्यान में रखने चाहिए। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से ड्रिलिंग करते हैं। सबसे पहले तो आपको लेआउट करना होता है, then drilling करना होता है, then blasting करते हैं, then breaker machine use होता है, then bucket लगाते हैं मशीन में, एंड फाइनली आपका हार्ड रॉक कट हो जाता है। मतलब पूरा का पूरा वो जो सेक्शन है वो वहाँ पे कंप्लीट हो जाता है, सारा hard rock according to your plan remove हो जाता है। तो कैसे करते हैं इस वीडियो में सीखने वाले हो। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करो, बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करो, इससे आपको हमारे लेटेस्ट अपडेट हमेशा से पहले मिलते रहेंगे। सो गाइस, सबसे पहला हमारा जो स्टेप है वो है लेआउट करना। हमें पता होना चाहिए कि जहाँ पे जिस सेक्शन में हमें हार्ड रॉक कट करना है उसकी डायमेंशन कितनी है, कहाँ तक आपको हार्ड रॉक करना है, कहाँ तक उसकी डेप्थ रहने वाली है, मतलब कितने डेप्थ तक आपका हार्ड रॉक वहाँ पे एक्सकेवेट करना है। तो प्रॉपर आपके पास लेआउट प्लान होना चाहिए। मार्किंग के बाद दोस्तों आपको एक बार फिर से रीचेक करना अपने लेआउट प्लान के हिसाब से मार्किंग हुआ है कि नहीं हुआ है, क्योंकि ये जो सारा प्रोसेस होता है ना वो काफ़ी एक्सपेंसिव होता है। अगर आप ज़्यादा करते हो तो आपका क्या हुआ, एक्सपेंस ज़्यादा बढ़ गया, और अगर आप कम करते हो बाद में मालूम चलता है कि और ज़्यादा करना था तो भी आपका एक्सपेंस जस्ट डबल हो जाता है, क्योंकि आपको वही सारा प्रोसेस री करना पड़ता है। इसलिए आपको लेआउट करना है, लेआउट को रीचेक करना है। So guys, in second step हमें वहाँ पे अपने Hard Rock Section में ड्रिल करना होता है, क्योंकि जैसे आप सॉइल इजीली अपने बकेट यूज़ करके एक्सकेवेट कर लेते हो, ये यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। आप इससे पहले आइदर ब्रेकर भी यूज़ नहीं कर सकते हो और ना ही बकेट यूज़ कर सकते हो, क्योंकि आपका सेक्शन हार्ड है, वहाँ पे रॉक है। तो सबसे पहले हमें वहाँ पे ड्रिल करवाना है with the help of compress tractor drilling machine, जो हम लोग यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। ये जो मशीन है वो कंप्रेस ट्रैक्टर drilling मशीन है। हाइड्रोलिक का भी आपके पास ऑप्शन होता है। तो इसमें होता क्या है ना दोस्तों कि फॉर एग्जांपल जो आपका लेयर्स है हार्ड रॉक का, अगर कम लेयर है, अगर आपका हार्ड रॉक है वो आपका आठ फीट पे है, दस फीट पे उसकी जो डेप्थ है, तो वहाँ पे आप तीन चार फीट का क्या करवाते हो, ड्रिलिंग करवाते हो, ठीक है। आप डेप्थ ज़्यादा बढ़ा सकते हो अगर आपका सेक्शन काफ़ी डीप तक जा रहा है तो, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ड्रिलिंग करना है और एनालाइज करना है कि किस अकॉर्डिंग, क्योंकि ये सारा जो प्रोसीजर होता है वो ब्लास्टर के देख रेख में, ब्लास्टर जिसके पास लाइसेंस होता है ब्लास्टिंग करने का, तो उसके देख रेख में होता है, क्योंकि ब्लास्टिंग करने से पहले का जो इनिशियल प्रोसेस होता है वो होता है ड्रिल करवाना, तो वो उसके देख रेख में होता है। उसके अकॉर्डिंग ही वहाँ पर जो लेयर्स है आपके हार्ड रॉक के, उसके अकॉर्डिंग डेप्थ को एनालाइज किया जाता है, फिक्स किया जाता है कि तीन फीट पे करना है, चार फीट पे करना है, और इसकी सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग, अगर आपका हार्ड रॉक बहुत बड़ा है, ठीक है, और आपको उसको एक बार में निकालना है तो उसकी स्पेसिंग कम करते हैं, मतलब नज़दीक नज़दीक में ड्रिल करते हैं, और आपको लगता है कि वो बहुत ज़्यादा अंदर से, क्योंकि ये हार्ड रॉक होता है ना वो अलग अलग कैटेगरीज का भी होता है, बहुत क्या होता है कि अंदर से काफ़ी कमज़ोर होते हैं, आपने एक दो जगह ड्रिल किया, ब्लास्टिंग किया, वो पूरा का पूरा पत्थर टूट जाता है। और बहुत ऐसे होते हैं दोस्तों कि ब्लास्टिंग करने के बाद भी वो नहीं टूटता, काफ़ी मजबूत होता है। तो इन that case आपका जो ड्रिलिंग का जो होल्स आप वहाँ पे करने वाले हो उसकी जो स्पेसिंग रहेगी वो कम रहेगी, ठीक है। ये सारी चीज़ें ब्लास्टर के देख रेख में होता है, वो आपको समझा देगा कि किस तरीके से वहाँ पे ड्रिलिंग करनी है। मोटा मोटी चीज़ यही हो गया कि आपको ड्रिलिंग करना होता है तीन से चार फीट पे, और इसकी जो स्पेसिंग होती है वो पॉइंट फाइव से लेकर एक मीटर तक हो सकती है। देन बारी आती है दोस्तों इन थर्ड स्टेप इसे ब्लास्ट करने की, ठीक है। मैं यहाँ पे बहुत सारे प्रिकॉशन भी बताने वाला हूँ। हाईली रिस्की काम होता है ये, सबसे रिस्क भरा काम यही होता है ड्रिल करने के बाद इसको ब्लास्ट करना, बहुत सारे प्रिकॉशंस इसमें लेने पड़ते हैं। तो सबसे पहले तो ड्रिल कंप्लीट हो गया, अब उसमें क्या है कि आपको एक्सप्लोजिव मटेरियल डालना है। एक तो हो जाएगा आपका जो आपका बारूद जिसको बोल सकते हो, दूसरा आपका ईडी है, दोनों कंबाइंड होकर क्या करते हैं, फटते हैं, ब्लास्ट करते हैं। लेकिन इसको इस होल में जिस जिसको हमने ड्रिल किया है तीन फीट पे चार फीट पे, उसमें डालने का तरीका होता है। सबसे पहले जैसा आपने वीडियो पे देखा, सबसे पहले आपको उसको कंप्लीट करके दोनों मटेरियल्स को आपको उसको होल्स में डाल देना है और इसके अंदर आपको सैंड डालना है और उसको कॉम्पैक्ट करना है। एक चीज़ याद रखो, जितना ज़्यादा कॉम्पैक्ट करोगे वो उतना ही ज़ोरदार धमाके के साथ, मतलब ज़ोरदार इफ़ेक्ट के साथ फटने वाला है, ठीक है। जितना ज़्यादा कॉम्पैक्ट करोगे उतना ही ज़्यादा इंटेंसिटी के साथ ये बर्स्ट होगा, ये चीज़ याद रखना। और जितना ज़्यादा नंबर होगा, आप एक यूज़ कर रहे हो फटा, अगर आप दो यूज़ करोगे तो उससे ज़्यादा ताकत के साथ वो फटने वाला है। तो दो चीज़ें मैंने आपको समझाई। पहला तो जितना ज़्यादा आप कंप्रेस करोगे, मतलब सैंड डालोगे, आपने यहाँ पे देखा, ठीक है, कि ये क्या कर रहा है, with the help of stick वो इसको क्या कर रहा है, कॉम्पैक्ट कर रहा है। इसलिए कॉम्पैक्ट कर रहा है कि अगर कॉम्पैक्ट करने से इसकी जो इंटेंसिटी होती है बर्स्ट होने की वो बढ़ जाती है, और कॉम्पैक्ट नहीं करोगे तो फिर एक पटाखा की तरह ही हल्का सा फूट जाएगा, कुछ होने वाला नहीं है। तो इसको प्रॉपर तरीके से कॉम्पैक्ट करना होता है और आप जितने ज़्यादा नंबर्स में यहाँ पे मटेरियल यूज़ करने वाले हो उसकी इंटेंसिटी उतनी ही ज़्यादा रहने वाली है।
और दोस्तों इसकी जो कनेक्शन होती है ना वो हमेशा सीरीज़ में किया जाता है, ठीक है। सीरीज़ में इसलिए किया जाता है कि हम एक साथ बहुत सारे ब्लास्टिंग करते हैं। बहुत जगहों पर तो 50, 100, 200 एक साथ 200 जगहों पे सबको फिक्स कर लिया और एक ही पॉइंट से ब्लास्ट किया, सारे ब्लास्ट हो जाए। तो अगर पैरेलल करोगे ना तो अगर कहीं पे पॉइंट मिसिंग है, ठीक है, तो क्या होगा कि एक तरफ का फट जाएगा, जहाँ पे पॉइंट मिसिंग है वहाँ पे नहीं फटेगा। बट सीरीज़ में क्या है, अगर वो बस्ट होगा तो सारे एक साथ बस्ट होंगे और नहीं होने का होगा, कहीं पे फॉल्ट है तो एक भी नहीं होगा, ठीक है। तो एक चीज़ याद रखना, इसको सीरीज़ में करना होता है। बाकी प्रिकॉशन के हिसाब से आप समझ जाओ कि वहाँ पे ब्लास्टिंग होने वाली है तो सर्टेन डिस्टेंस मेंटेन करना है, सबको पता होना चाहिए, सायरन बजना चाहिए कि यहाँ पे ब्लास्टिंग होना चाहिए, होने वाला है, प्रॉपर टाइम देना है, सब लोग वहाँ से चले जाएँ, आसपास के लोकेशन को चेक कर लेना है कि कुछ ऐसा तो नहीं, क्योंकि बस्ट होने के बाद वो जो हार्ड रॉक है ना वो काफ़ी दूर तक भी फेंका सकता है, ऊपर चला जा सकता है, ठीक है। तो आसपास मशीनरीज़ या लोग नहीं होने चाहिए, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये है दोस्तों कि बहुत लोगों की आदत क्या होती है ना कि मटेरियल डाल के आ, सारे कनेक्शन करके ना ब्लास्टिंग बाद में करते हैं। फॉर एग्जांपल आज कर लिया, शाम में कर लिया और दे थॉट कि ओके चलो ठीक है आप शाम में करते हैं। ये गलती बिल्कुल भी मत करना। इस पर क्या है ना दोस्तों कि जब बिजली कड़कता है, आपने कनेक्शन करके रखा हुआ है, ठीक है, इसको ब्लास्ट होने के लिए सिर्फ पावर चाहिए, एक बार उसको पावर मिलेगा या ब्लास्ट कर जाएगा। तो जब थंडरिंग होती है, लाइटनिंग होती है, तो लाइटनिंग के वजह से भी ये ब्लास्ट कर सकता है। आपने पावर नहीं दिया बट उसको पावर कहाँ से मिल जाएगा, लाइटनिंग के थ्रू। तो ये गलती कभी मत करना कि हमने वहाँ पे मटेरियल डाल रखा है और हम लोग ब्लास्टिंग कल कर रहे हैं, ये मिस्टेक मत करना। अगर आपको ब्लास्टिंग करनी है तो आप डालो, अगर ब्लास्टिंग नहीं करनी है तो मत उस पर मटेरियल इंसर्ट करो, बाद में आकर कर लेना, ठीक है। ये गलती कभी रिपीट मत करना। उसके बाद है कि ये ब्लास्टिंग हो गया। ब्लास्टिंग कंप्लीट होने के बाद का जो स्टेप है दोस्तों वो है सबसे पहले तो आपको ब्रेकर मशीन यूज़ करना। ब्लास्टिंग क्या करेगा कि जो हार्ड रॉक था ना उसको अंदर से ढीला कर देता है, क्रैक्स डेवलप हो जाएंगे बड़े बड़े चट्टान में। जो एक सेक्शन था वो अब क्या होगा, टूट कर बड़े बड़े चट्टान के फॉर्म में आ जाएगा, ठीक है। तो अभी भी आप इतना बड़ा उसका सेक्शन होता है कि अभी भी आप बकेट से उसको वहाँ से रिमूव नहीं कर सकते हो। तो अभी आपको सबसे पहले अपने मशीन में क्या लगाना है, ब्रेकर लगाना है। ये सामने जो देख रहे हो ना, ये ब्रेकर मशीन है, ठीक है। ब्रेकर मशीन क्या करेगा ना, उसके छोटे छोटे टुकड़े कर देगा, बेसिकली बोल्डर्स जिसको आप बोलते हो, ये बोल्डर्स में उसको तोड़ देगा। सारे जितने अभी मटेरियल आपका निकला है, जो बड़ा बड़ा सेक्शन है, उसको आपको सबसे पहले तो बोल्डर्स के रूप में तोड़ देना with the help of this breaker machine. Machine एक है, अभी इस पर ब्रेकर लगा लिए, जब ब्रेकर का काम निकल जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद हम इस पर बकेट लगा लेंगे, ठीक है। जब लगे कि हाँ ये फेवरेबल साइज़ हो गया है, अब हम लोग इसको उठाकर डंपर में या हाईवा में यहाँ से निकाल सकते हैं, खाली कर सकते हैं, स्पेस को क्लियर कर सकते हैं, सेक्शन को अब एक्सकेवेट किया जा सकता है। मतलब जो टूटा टूटा बोल्डर्स है अब उसको हम लोग वहाँ से with the help of bucket, with the help of machine वहाँ से रिमूव कर सकते हैं। पीछे देख रहे हो, आगे देख रहे हो, ब्रेकर मशीन चल रहा है। पीछे आप देख रहे हो कि जो ब्रेकर मशीन पहले से बोल्डर्स को, जो बड़े सेक्शन को जो बोल्डर्स में तोड़ के रखा है, छोटा छोटा चट्टान में तोड़ दिया है, अब वो मशीन काफ़ी ईजिली उसको कलेक्ट कर रहा है with the help of bucket उठाकर हाइवा में डाल रहा है और हाइवा बहुत ही ईजिली जहाँ पे भी आपका डंपिंग एरिया है, जहाँ इसको डंप करना वहाँ पे जाके डंप कर देगा। इस तरीके से आपका जो Hard Rock Section है उसका excavation किया जाता है। तो मैंने आपको बोला प्रिकॉशंस बहुत सारे एकदम ध्यान में रखना। लाइटनिंग अगर है उस कंडीशन में तो आपको वहाँ पे कनेक्शन करना ही नहीं है, ठीक है। आपको वहाँ पे मटेरियल जो आप ब्लास्टिंग मटेरियल यूज़ करो, आपको उसको वहाँ पे यूज़ नहीं करना है डायरेक्ट टाइम। और ये सारे स्टेप थे। स्टेप नंबर वन दोस्तों, लेआउट करना, ड्रिल करना, ब्लास्ट ब्लास्टिंग करना। उसके बाद था दोस्तों सेक्शन जो बड़ा है, जो टूटा है, जो क्रैक्स आया है, उसको और छोटे छोटे बोल्डर्स में तोड़ना with the help of breaker machine and at last फिर बकेट की हेल्प से आप उसको वहाँ से रिमूव कर सकते हो। तो ये पूरा प्रोसेस है दोस्तों हार्ड रॉक में किस तरीके से excavation किया जाता है। तो होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा दोस्तों। अगर कोई पॉइंट मिस हो गया है, कुछ और जानना है आपको, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। अदरवाइज दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल को Subscribe करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you.